तो स्वागत है आप सभी का अग्यापनी कीडमी के इस नए और लेटिस्ट वीडियो में और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को टेंथ क्लास के औह हिंदी का चैप्टर नंबर 16 पढ़ाने जा रही हूं जिसका नाम है खेमा और यह जो चैप्टर है यह बाल मजदूरी पराधारी थे पहले के जमाने में मतलब कई साल पहले ऐसा होता था कि बच्चों से बाल मजदूरी करवाई जाती थी बच्चे मजदूरी किया करते थे और वो भी नहीं तो मजबूरी में उनके पास खाने पीने के लिए पैसे नहीं थे वो एक गरीब बच्चे थे ठीक है तो वो अपने अपेट भरने के लिए फिर उनकी कोई ऐसी मजबूरी रही होगी जिसके उजासे वो मज़्दूरी किया करते थे जिनकी उम्र नहीं थी मतलब छोटे-छोटे बच्चे साथ-ाण साल के बच्चेlles नौदस सल के बच्चे तो वो जाकर मझदूरी किया करते थे तो उसी को कहा जाने लगा बाल मझदूरी तो आज से कई साल पहले बाल मझदूरी की प्रथा चली थी लेकिन अभी ऐसा नहीं है अभी सभी बच्चे जो है ना समान है और किसी सभी बाल मजदूरी ने अभी जो बाल मजदूरी की प्रता है वो हट गई है लेकिन पहले ऐसा था और जो बाल मजदूरी करवाता था यानि कि मालिक बच्चों पर भी अत्यचार करता था कैसे बच्चों का शोशर करता था ये स उस बच्चे का मालिक जो है उस बच्चे पर कैसे अत्यचार कैसे जुर्म जुर्म किया करता था यह साधी सिजे आप लोग जानेंगे तो देखिए यह कहानी जो है ना इतना तो मालूम चली गया बाल मजदूरी पर अधारी थे और उसके बाद से इस चेप्टर के जो लेखक है ना वह पापूवी सपूरा नाम में दिया पापूवी और सबस सौटकॉर्ट नाम दिया गया है ठीक तो यह है इस चेप्टर के लेखक और यह जो लेखक है यह भी इस चेप्टर में मौजूद है मतलब यह ऐसा लग रहा है कि यह खुद अपने मूँ से कहानी बता रहे हैं सामने देख देखकर ठीक है और इसमें दो किरदार हैं एक है कसारा और एक है खुद खेमा नाम का लड़का जिसको बाल मजदूरी करनी पड़ रही है अप लोग को पूरा कहानी समझाती हूं लेकिन उससे पहले एक चोटी सिर्क्विस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर एक बीना नाम का चालू और अस्थाई होटल था जिसका कोई नाम नहीं था और वो होटल में सिर्फ चाय बनती थी ठीक और उस होटल के बारे में आप लोगों को बता दूँ कि उस होटल में एक टूटा सा टेबल था जिस पर चाय बनाने वाली भट्टी रखी गई थी और उसी के साथ एक लाल कलर का पंकह रखा गया था और उसके एलावा एक और टेबल था दिवाल से सता जिस पर आठ दस लिटर दूद से भरा एक अलुमिनियम का आप बोल सकते हैं पतीला भगोना रखा गया था ठीक बड़ावाला ठीक और उसके बाद उस पर चाय भी थे गलास वो रखा गया था ठीक कुछ इस थरह का अका फोटल था तूटा-फोटा चालू होटल ठीक और उस होटल का मालिक का नाम था कसाः क्या नाम था कसाः नाम से ही आप लोगों को लग रहाऊँगा कि बहुत मतलब दिखने में देंजर होगा और बहुत मतलब आप अब बोल सकते हैं खडूस टाइप का उसी तरह का यह है इसका रोल इस चप्टर में एक कुछ इसी तरह का है खडूस टाइप का कसारा ठेक जो की यही अत्याचार करता है वह बालक पर चोटा सा बच्चा पर देखिए यह कसारा जो की होटल का मालिक रहता है पास के किसी जिसका यह और नाम खालूं से एक तुटलाते बोलते बालक को ले आया था इक तुटलाते बोलते हुए बच्चे को ले कर आया था जिसका क्या नाम था खेमा याद रखिएगा यह जी खेमा इस चेप्टर का में क्यरेक्टर है मरकजी किरदार उर्दुमें बोला जाता है कि में के रटर पर बोलते हैं हिंदी में तो इसे पर ये कहानी लिकी गई और यह जो खम था 8-96 का था से पटानी बोलते हैं चार याद नहीं आरा है कपर से याद नहीं आरा है तो पैबंध लगी कमीज वो पहनता था यानी कि फटा कमीज और उसके बाद से इसके अभी दूद का दात गीरा भी नहीं था अभी समझ लीजिए बच्चा था बच्चा तो है यह 8-9 वर्स का है ठीक तो यह खेमा नाम के लड़का को कसारा अपने पास के गाउं से अपने होटल में लेकर आया काम करने के लिए क्योंकि यह जो खेमा का परिवार था उसके कि खेमा को कसारा के होटल पर भेज दिए खेमा को काम करने के लिए और खेमा को बेटे को इतना कर्ज लिए थे कि वो अपने चार बेटे को भी बेच दिये थे करज चुकाने के लिए सोचे कितना गरीब थे अब ये लास्ट बेटा था सबसे चोटा बेटा खेमा अब उसको भी बाल मजदूरी करने भेज दिये बस करजा जितना लिये थे उसको चुकाने के लिए कसारा के पास से अब बे देता था सुबह सुबह इसका काम यही था कसारा चाय बनाता और खेमा क्या करता ग्लास में उसको चाय लेकर और ग्राहकों को देता जितने भी आये रहते थे ग्राहक उनको चाय देता फिर उंगलियों से यानि अपनी छोटी-छोटी उंगलियों से चार-पांच ग्लास टंक फिर उसके जो होटल का मालिक था कसारा ऩह मा को चिलाता कि एए खेमा कहां मर गया ठीक ऐसे होता है ना तो कि माड़ा हुआ आता और फिर जो है ना मालिक बोलता की यह लो डाइरी डाइरी लेकर जाओ और लिखवा लो को दो मास्टर सहाब कर का एक मिनट हाँ तीन साइकलवाले के दो मास्टर तो पी लाना ये तो काम था लेकिन उसके वह होटाल का मालिक फकारो दूसरे जगह भी भेज़ता था उस होटल के तो खेमा और चाय देने के लिए अखिर गूम लेते आराम से चलेंगे आखिर जाने के बाद होटल पर मालिक जो है कसारा सेठ जी वो तो हमको पीटेंगे ही मतलब बोलेंगे ही ठीक तो ये थोड़ा आराम से मस्ती करते हुए गया मतलब 8-10 मिनट लग गया लेट हो गया थोड़ा तो जब जैसे ही होटल पर आया खेमा वैसे ही ये जो मालिक था कसारा जिसको वो सेठ जी बोलता कहा मर गया था एतना देर लग जाता है फिलाने में तो गोल ला खेमा कि नहीं थोड़ा मस्ती करने लगा चाई देने गया था तो आय के बाहांने थोड़ा मस्ती किया तो उसी में लेठ हो गई लेकिन जूट बोल दिया कि मास्टर साब नहीं थे उनको आने में देर हो गई ठीक और उसके लावा खेमा के पास चपल भी नहीं थे वह नंगे पैर जो है ना खाली पैर वह जाता था दूसरी जगाँ चाय देने के लिए चाय पहुंचाता था साइकिल वाले के पास मास्टर साब के मुझे चपल दीजिए ठीक मुझे चपल चाहिए तो जो होटल का कसारा है हो आप बोल सकते हैं अतिचार कर रहा है तिक आगे बढ़िए अब इसे तरह इसका रोज का का यही था कि सुबह उठकर चाय देता फिर उसके बाद से डाइरी ले कर तीन साइकल वाले की दो मास्टर साहब की और उसके बाद से चपल नहीं पिंटा था नंगे पैर इसका पैर जल जाता था यह सारी इसके रोज का काम यही ठीक आए बढ़ी अप्रेल का महीना था और उस वक्त आप लोग जानते हैं अप्रेल में थोड़ी धूप जो है न वो गहराने लगती है तेज धूप निकलने लगता है तो जूठे गलास धोने जाता तो पहले अपने पैर धोता था खेमा जो है न वो जूठे गलास जब ग् पर सबसे पेले पैर धोता था नगोने पर उसको थोड़ी सी तसल्ली मिल जाती थी थी थोड़ी सी राहत मिलती थी जिट रह धी पार पूरेल के मेने में दूप भी होता है तूँ उस दिन हुआई कि कम निप्टा कर जल्दी जल्दी कसारा जो है वह दो दो रोटी प्याज और चटनी लेकर खाने बैठा था झाले के इसको भूख लगा था लेकिन कह नहीं रहा था अपने मालिक से और उसका मालिक खाने बैठ गया था तो बेचारा चुप चुप देख रहा था खेमा की मेरे मालिक खा रहे हैं तब तक दो 4 गरहांका आ गया जब तो क्रहांकों को चाये देने लगा और यहां तक वह गरहांक आते थे चायँ पीने के लिए उस बच्चे को भद़्धी बद्दी गाली आभी देते थे आप जानते नहीं किस तरह मतलब ग्राहां जो है अगर होटल में काम करने वाला कोई इंसान है उसको गालिया देते हैं ऐसे होता है बेज़ती होती है तीक उसी तरह मतलब यह बेज़ती खेमा को सहना पड़ रहा था ठीक आगे बड़ी कसारा के इशारे पर खेमा खाना खाया मतलब कसारा कर दोम होटल का माली जरु कहाना खा लिया और जब वो सोने गया खाना खाकर और बिचारा खेमा नहीं खाया था वो तो ग्रहाण खागे तो चाए देने लगा तो मेरी इसारा किया रोटी के तरफ कि जाओ वहां पर रोटी रखायो तुम खालो ठीक तो लो कागाख यह वह और भी ऐसा लेकिदेश और फिर स्वोगी व Warum शोचा कि मैं सो जाँं यह करका कर्याए observ के सौन्पा कि सूदस सकता था अगर वो सौ जाएगा तो रहां कहेंगे तो कौन देगा खाना बडॉब bakın लिए टा दिक विर साल जानते हुए इसा मीशा उसमें चाए बनती रहती यह उसी ही मैं फैन चलता है तो गर्म हवा भी निकलती हैं तो गर्म पर बहोत बहुत जादा इसांता कितना अगे बढ़िये होटल के ऍटीनिक होने से जदा चाह बिकती थी हो-टल के पास एक लीनिक फा जहां पर मरीज आते थे दिखाने के लिए डॉक्टर से तरह तरह के मरीज आते थे और पता नहीं तरह तरह के मरीज आने के वजा से जो है ना खेमा के अंदर भी कितने बैक्टरिया गुज गए होंग लेकिन खेमा यह सब बरदास्ट करता था तो होटल के होटल के पास क्लिनिक होने से सुबह शाम ज्यादा चाय बिगती थी क्योंकि सुबह में ज्यादा आते हैं मरीज उसके बाद से साम में सबसे ज्यादा आते हैं तो सुबह साम ज्यादा चाय बिगती थी और पंखा घुमाते हुए कसारा आवाज दिया एरे खेमा यानि कि वो जो रेड कलर का पंकला था लाल कलका उसको घुमाते हुए जो मालिक था होटल का कसारा वह आवाज दिया खेमा को अे खेमा कहां मर गया तो खेमा जो था वह पास की जनेरल स्टोर पर बैठा हुआ था वो कसारा का एक आवाज सुनते ही दोड कर खड़ा हो गया मशीन की तरह काम करता था खेमा एक आवाज सुनते एकदम तुरंत आही जाना है खेमा को कसारा के एक आवाज पर जब आया तो उसका जो मालिक है कसारा वो बोला कि यह क्या बरतन तेरा बाप धोएगा चल जाके बरतन दो जल्दी ठीक अब बेचारा जो है न अगर काम करने में थोड़ी देरी क्या हो जाती तो कसारा जो होटल का मालिक उसको पिटाई भी करता था ठीक और दो महीने में खेमा की सारी दुनिया होटल में सिमटी रहे गई मतलब दो महीने से काम कर रहा था यह खेमा और इन दो महीनों में जो है ना खेमा की सारी दुन निकल पाएगा लेकिन देखिए रात होने से पहले खेमा सभी बरतनों की सफाई कर दी रात होने से पहले खेमा सभी बरतनों को धो दिया और उसके बाद से फिर कसारा और कसारा और खेमा यहां पर खेमा लिखना भूल गई हूं कसारा और खेमा खाना खाकर सो गए दोनों कसा और खेमा दोनों खाना का कर सो गए और अगले दिन फिर से वही काम कुछ नाया नहीं फिर अगले दिन वही सुबह में क्लिनिक के पास जहर सारे मरीज आते और सुबह शाम ज्यादा चाई बिक्ति तो वही रोज का धंदा यही था खेमा का की वुले जाकर चाई पिलाता था और आएरी ले यहीं और तीन साइकल वाले की दो वा界 मास्टर साहब के पांच सेर्च जी यह मंगाते थे दुसरे-दुसरे-दुकान पर से सिगृट मंगाते थे जा कर लाओ तो यह जा कर लाता था तो बाद में गालिया भी सेहने पड़ती थी यह देर सारी यह कल भी आये थे और आज भी आये हैं ठीक आगे बढ़िए तो हुआ यह कि अगले दिन कुछ नाया नहीं खेमा का वही काम था कि चाइपिलाओ फिर ले जाकर गिलास को धो फिर चाइपिलाओ फिर ले जाकर मतलब दूसरे जगह चाइप पहुचाओ लेखक जो है ये दो द खेमा का ये रोज मर्र की जिंदगी देख रहे थे कि वो रोज क्या करता है ठीक अब वो क्या किये कसारा चाय पत्ती और शक्र लेने बाजार गया था तो लेखक जो है वो खेमा को अपने पास बुलाए तो खेमा जो है ना वह आप बोल सकते हैं कपड़े से गीले कपड़े स वो टेबल को साफ कर रहा था तो वो छोड़कर और पहले लेखक के पास आया तो जो लेखक है वो खेमा से पूछे कि क्यूं जी खेमा तुम्हारे सेट जी कितने रुपे देते हैं महीने के ये बात सुनकर खेमा जो है वो बोला कि मैं नहीं जानता मेरे बापू जानते है यान की मेरे पिता जी जानते हैं तो फिर लेखक पूछे तुम इसकुल जाते हो कहीं तो फिर यह बाद सुनकर खेमा चूंक उठा और बोला कि मुझे पढ़ने का तो मन है लेकिन मेरे बाप celebratingें नहीं है इसको जाने लेकर पूछे कि या तुम अपने सेट जी यानि कि इस होटल का जो मालिक कसरा उनके पास खुश हो कि क्या साथ Caitlin रहे कर घुश हो यह बात सुनकर खेम कुछ नहीं बोला ुसका मतलब वह चुप रहा इससे मालुम यह चला कि वह खुश नहीं था लेखक को पता चल गया कि कि मितलब आप बोल सकते हैं भावख हो गए कि सोचो यह बच्चा जो है इसके साथ इतना जदा अत्यचार की आए कि मैं इसको लेकर भी जाना चाहता हूं तो यह सोच रहा है कि मैं इसको काम करवाने के लिए लेकर जा रहा हूं तो लेखक बोले नहीं काम करना नहीं पड़े लगी वह बहुत दखुश था कि चलो यह जो है मेरको अपने साथ ले कर जाएंगे और मैं पढ़ाई करूंगा स्कूल में ठीक और उसके बाद से जो है ना इस शेप्टर के लेखक वह खेमा के जो परिवार वाले थे इनके जो पिता जी माता जी थे उनका पता लगाने की खटिया खटिया पर खेमा के पिता जी बैठे हुए है तो लेखक खेमा के पिता जी के पास गए खेमा के जो पिता जी है वह खटिया पर से उठ खड़ा हुए और बोले कि आप तो लेखक जो है वह बोले कि जी मैं मैं खेमा को जानता हूं तो फिर खेमा के जो पिता जी है वो बोले कि खेमा वो एक होटल में है सहाब जहां पर वो काम करता है तो लेखक बोले कि जी मैं जानता हूं कि वो एक होटल में काम करता है इसलिए तो मैं आया हूं उसको लेने के लिए मैं उसको पढ़ाना चाहता हूं उसको पढ़ा कर कुछ अच्छा और काबिल इनसान बन को इनसान आया है मेरे बेटे को लेने के लिए तो वह बोला खेमा के जो पिता जी है वह बोले कि लेकिन उससे पहले मुझे कसारा को जितने भी कर्ज लिये हैं वह पैसा चुकाना होगा तो फिर लेखक बोले कि कोई दिक्कत नहीं है मैं पैसे का इंतिजाम कर दूँगा और क्या कीजीयेगा कसारा को ले जाकर जितने भी कर्ज अप लिए हैं वह दे दिजिए गा ठीक तो फिर क्या हुआ एहँ लेकात बैठे थे और जब बात हो गई कसारा मान गया जाने देने के लिए होटल से फिर उसके बाद से लेकाक खेемा को अब अपने साथ लेकर जाने लगें और उसके बाद से जब लेकर जा रहे है थे ले अभी अभी अबी आजाद हुआ है बाल मसदूरी से और उसके बाद से लेखा को अपने घर ले कर गए पहले खुद ना हैं फिर Бोले कि यहाने के लिए कि मम नहाया नहाई दोनें साथ में बैठकर खाना खाए और उसके बासे लेखा की बीचले गए आर खेले मकों भी बैठकों भी बैठ लेके मेरा काली होती तो अचानक जो कि मैं उठकर आया और लेखा का यह बेठक कि मैं जिस होटल में काम करता था ना नेकिन रात को भी ये जो कसारा है खेमा को नहीं चोड़ता था अपना पैरदब हो आता था ठीक तो लेखक जो है वो खेमा को बोले कि कोई दिकत नहीं है अब तुम आजाद हो अब तुम मेरे साथ रहना आराम से पढ़ना अब कोई टेंसर नहीं है तुम अभी जाकर सो जाओ कल तुम में स्कूल जाना है ठीक तुम जाओ सो जाओ तो खेमा जो है वो सोने चला गया ल देखो यह जो बच्चा है कितना मजदूरि किया है कि इसकाहि अक्तिक किया गते चार किया रहा है तो ये सारी चीजे थी और ये सोच रहे थी कि पता नहीं ये खेमा की तरह और भी कितने बच्चे हैं जो की बाल मजदूरी किया करते हैं तो इस तरह जो है ना खेमा एक होटल और एक बाल मजदूरी के जिन्दगी से निकल कर एक लेखक अच्छे जिन्दगी में प्रवेश किया अच्छे आप बोल सकते हैं परिवार में प्रवेश किया और उसके जिन्दगी बदल गई जो खेमा की जिन्दगी सिर्फ होटल में स कहानी कम्प्लीट होता है कोई भी कम्फ्यूजन और इससे रिलिटेड आप हमें कमेंट करकर पूच सकते हैं बाकि मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो वीडियो को लाइक शोव वगरा सब्सक्राइब कर लिजेगा सब्सक्राइब कर लेने के बाद और क्लिक कर लिजेगा उसे होगा यह कि मेरी रोज आने वाली वीडियो का और नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेगा ठीक तो फिर में लेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जहिंद और खुदाहाफिज